गुड मॉर्निंग तो अल्ड देयर स्टूदेंट्स तोड़े आम गूंग तो टीच यू मैथमेटिक्स अब क्लास सिक्स्थ एक्ससाइज 4.4 मल्टिप्लाई करना है 16 को 8 से तो 16 इंटो 8 8 6 जा 48 का 8 4 कैरी 8 और 4 12 यानि 128 इसी तरीके से 12 6 देखे एक बार माइनस है वन टाइम अगर यह इवन नंबर में है तो हम इसा प्लस में रहेगा अगर ओड में है 1 क्या है ओड नंबर है एक बार माइनस है वन टाइम 12 6 जा 72 लेकिन प्लस में की माइनस में माइनस में क्योंकि एक बार ही माइनस है इसी तरीके से देखे अगर माइनस टू टाइमस है वन टू तो यहां हमारा आंसर किसमें आगा प्लस में आएगा और टू टू जा टू जा टू जा even number में है तो हमेशा वो plus में रहेगा अगर वो odd में है तो minus रहेगा जैसे देखे यहाँ 1, 2 2 times है 2 क्या है even है क्या odd है even है तो 3, 4 जा 12 12, 5 जा 60 60 plus में या minus में plus में क्योंकि 1, 2 2 times है अगर यही 3 times है होता तो minus में आता देखे वन टाइम है 4th जा 12 12, 6 जा 72 72 में आएगा क्यों आएगा क्योंकि 1 time है इसी तरीके से आप बागी questions खुद से करिए इसको भी उसी तरीके से करना है 14 into 17 तो 14 और 17 को multiply करेंगे तो हमारा कितना आएगा 238 उसके बाद into 20 अब यह minus में क्यों आएगा क्योंकि 1 time एक ही बार हमारा क्या है minus है इसको जब multiply करेंगे तो 0 आएगा 28 जा यानि 16 और 23 जा 6 और 1 7 22 जा 4 और यह minus में आएगा क्योंकि 1 time ही 4760 इसी तरीके से इसको करेंगे देखे 1 2 times है तो यानि हमारा answer प्लस में आएगा 6 तरीजा 18 18 फोरजा 72 अब 72 प्लस में होगा या minus में जब हम multiply करते हैं अगर वो even number में है तो वो प्लस में आएगा अगर odd number में है इसी तरीके से बाकी questions आप खुछ से solve करेंगे question number 4 is state true or false product of a positive integer and negative integer अगर एक number positive है फिर दूसरा number negative है तो हमेशा जो integer आएगा वो negative आएगा यह सही है true है यानि मतलब 2 into 3 एक plus है एक minus है तो minus 6 आएगा यानि negative में आएगा हमारा answer the product of two negative integers is a negative integer नहीं दो बार अगर negative आ रहा है यानि 2 minus में फिर minus में 2 तो यह plus 4 आएगा क्योंकि यह क्या हो गया इवन में हो गया the product of three negative numbers is negative integers सही बात है three times अगर negative integers है तो वो negative आएगा क्योंकि वो क्या होगा odd होगा इसी तरीके से इस question को देखते है question number 5 6th रिजा 18 6th वन जा 6th 1 7 minus में क्योंकि एक बार ही minus है इसी तरीके से 4th रिजा 12 4 बन जा 4 1 6 जे 52 4th रिजा 12 4 बन जा 4 1 5 अब इन दोनों को add कर लेते हैं 8 और 2 10 5 और 7 12 13 13 7 और 5 12 और 1 कैरी 13 11 113 130 माइनस में आएगा इसी तरीके से 2nd question 8 टेंजा 80 माइनस में 7 टेंजा 70 माइनस में दोनों को add करन देंगे तो 150 माइनस में आ जाएगा अब देखे question number 6 integers को divide कैसे करते 85 divided by 17 माइनस 72 divided by 18 आप सब divide करना जानते हैं 85 divided by 17 85 को हम divide करेंगे किसते 17 से वो भी माइनस 17 से 17 5 जा 80 होता है 17 मन जा 70 75 जा लेकिन ये एक बार माइनस है उपर नीचे में कहीं भी denominator numerator में एक जगा माइनस है तो माइनस लिखेंगा अगर दोनों जगा होगा तो cancel हो जाएगा इसी तरीके से 72 माइनस में है upon 18 तो ये आ जाएगा 4 18 4 माइनस में इसी तरीके से बाकी questions आप खुछ से solve करिए ये देखे इसमें बताईए true है के false है पहला जो है वो अगर 0 को हम divide करें किसी भी नंबर से तो 0 आएगा यानि ये true है सेकेंड क्या है सेकेंड क्या है सिक्स को अगर ये तो infinite होगा यानि ये false है 0 से हम किसी नंबर को divide करेंगे तो वो अभी तक निश्चित नहीं है this is not defined ये अभी define नहीं किया गया है कि 0 से divide कर सकते हैं या नहीं फिर देखते हैं 25 divided minus 1 तो ये true है 4 देखते हैं 36 minus 9 कभी नहीं आएगा क्योंकि नीचे minus है उपर भी minus है तो divide प्लस नहीं आएगा ये क्या है false है इसी तरीके से 5 से देखते हैं minus 8 को minus 1 से divide करेंगे तो minus minus cancel हो गया ये true है इसी तरीके से बागी questions आप खुद से solve करिए Thank you so much आप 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 आप